जौनपूर में पूर्वांचल विश्वेद्याले के शिक्षिकों का हैर तंगेज कारवनामा सामने आया है जहां फॉर्मेसिकी परिक्षा में चार छात्रों को उत्तर पुस्तिका में प्रश्णों के उत्तर की जगह जैश्री राम और क्रिकेटर्स के नाम लिखने पर 56 फीसिदी अंक देकर पास कर दिया गया फिलहाल एंसा कारनामा करने वाले दोनों आरूपी शिक्षक डॉक्टर विने वर्मा और डॉक्टर आशुतोष गुपता पर कारवाई की तलवार लटकी है दरसल वीर बहादूर सिंग पूर्वांचल विश्विद्याले में संचालित डी फार्मा के पहले और दूसरे समेश्टर के छातरों को उत्तर पुस्तिका में प्रश्णों के उत्तर की जगह जैश्री राम और क्रिकेटर्स के नाम लिखने पर पास कर दिया क्या इस मामले में विश्विद्याले के पूर्विछात्र दिव्यांशू ने सूचना के अधिकार के तहट जानकारी मांगी थी पूर्विछात्र दिव्यांशू द्वारा 3 अगस्त 2023 को डी फार्मा पर्थम सेमेश्टर के 18 चात्रों के रोल नंबर उपलब्ध कराते हुए उनकी उत्तर पुस्तिकाओं के पुनर मुल्यांकन की मांगी थी इसके बाद विश्विद्याले द्वारा 58 उत्तर पुस्तिकाओं की प्रती उपलब्ध कराने को कहा गया था लेकिन केवल 42 उत्तर पुस्तिकाओं की प्रती उपलब्ध कराई गई सूचना के अधिकार के तहत मांगी गई जानकारी के जवाब में छात्र को जो उत्तर पुस्तिकाओं की प्रतियां उपलब दिकर आई गई उस कौपी में छात्र ने लिखा था जैश्री राम पास हो जाएं इसके लावा विराट कोली, रोहिश शर्मा, हर्दिक पंडिया जैसे खिलाडियों के नाम भी लिखे गई थे उत्तर पुस्तिका में प्रश्नों के उत्तर के बजाए जैश्री राम और क्रिकेटर्स के नाम लिखने पर विश्वेद्याले के शिक्चुकों के द्वारा इस छात्र को 75 में से 42 संक यानी 56 फीजदी अंक देकर पास किया गया था पूर्विच्चात्र दिव्यांशु ने शबत पत्र के साथ राजभवन में शिकायत की थी शिकायती पत्र में आरोप है कि पैसे लेकर छात्रों को पास कर दिया गया था राजभवन द्वारा शिकायत को संग्यान में लेते हुए 21 दिसंबर 2023 को जाच कर कारवाई का आदेश दिया गया था पूर्वांचल विश्विद्याले की कुलपती ने कहा जैश्री राम वाली कॉपी मैंने नहीं देखी कल एक ही कॉपी देखी थी जिसमें हेंड राइटिंग समझ में नहीं आ रही थी कुछ ऐसा नहीं लिखा गया था जिस पर अंक दिये जा सके डॉक्टर विनैवर्मा और डॉक्टर मनीश गुपता दोशी पाए गये हैं आचार सहिता के बाद एक्जेक्यूटिव काउंसिल का जुर निर्णय होगा उसके अनुसार करवाई की जाएगी नहीं अब जैश्री राम वाली कॉपी तो मेरे उसमें नहीं आई है एक कॉपी मैंने देखी थी कल परिक्षा समीती में उसमें कोई जैश्री राम या टीचर प्लेयर्स का नाम नहीं था लेकिन उसमें जो लिखा था वो बहुत क्लियर नहीं था और कुछ भी ऐसा लिखा नहीं दिख रहा था जिसमें मार्क्स दिये जा सके राजभवन के आदेश पर विश्विद्याले ने शिकायत की जांच के लिए एक जांच कमेटी गठिट की जांच में जो सामने आया वे सब को हैरान कर दिया राजभवन को भेजी गई उत्तर पुस्तिकाओं में 80 में से 50 उत्तर पुस्तिकाओं में अधिक अंक दिये गए थे जब उत्तर पुस्तिकाओं का पुनर मूल्यांकन कराय गया तो बहा परिक्षकों के द्वारा शू ने अंक प्रदान किये गए ऐसे मैं पूर्व छात्र की शिकायत सही पाई गई